बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है आफिया, आप देख रहे हैं Afia's kitchen. आज मेरे किचन में बनी है चिकन masala biryani। तो जी हाँ जनाब, बहुत ही चटपटी सी बिरयानी की रेसिपी आप लोगों से शेयर करने वाली रेसिपी आप लोगों ने पूरी फॉलो करनी है, कोई भी स्टेप नहीं मिस करना। जब आप घर पर ट्राई करेंगे तो इंशाल्लाह आपकी बिरयानी भी बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले कढ़ाई में डालूंगी मैं एक कप के करीब ऑयल, ये चला गया। अब हाई फ्लेम पे इसको हल्का सा गर्म किया। इसमें डालूंगी मैं अब चार मीडियम साइज़ के प्याज थे मेरे पास, उनको स्लाइस कर लिए, तो ये सारे इसके अंदर शामिल कर देंगे। ये देखिए सारे प्याज मैंने इसमें शामिल कर दिए हैं। अब इसको मैं हाई फ्लेम पे इतना भूनूंगी कि लाइट गोल्डन सा कलर आ जाए इसमें। ये देखिए कितना अच्छा सा लाइट गोल्डन सा कलर इसमें आ गया है। तो अब इसमें मैं शामिल करूँगी चिकन, जो कि मेरे पास सवा किलो के करीब, ये चली गई है सारी। ये देखें, अब इसको हाई फ्लेम पे इतना भूनेंगे कि चिकन पिंक से वाइट हो जाए और चिकन का अपना सारा पानी खुश्क हो जाए। हाई फ्लेम पे इसको अच्छी तरह भून लेंगे। देखिए माशाल्लाह कितने अच्छे से चिकन को मैं भूनती जा रही हूँ। आप लोगों ने मेरे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को लाजमी प्रेस किया करें ताकि मेरी न्यू आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। ये देखें चिकन को मैंने इतना भूना कि इसके ऊपर हल्के हल्के गोल्डन गोल्डन से निशान आ गए हैं। बहुत ही अच्छे से चिकन भुन चुकी है। तो अब इसमें मैं शामिल करूँगी अदरक लहसुन और ग्रीन चिली पेस्ट। ये ग्रीन चिली चार से पाँच मैंने अदरक लहसुन के साथ ही पीस ली थी, दो टेबल स्पून है दोनों। ये साथ ही डाल के एक मिनट के लिए मज़ीद अच्छी तरह से भून लेंगे। ये देखें ये भून लिया। अब इसमें मैं शामिल करूँगी पाँच चम्मच खाने का बिरयानी मसाला, साथ ही एक खाने का चम्मच पिसी लाल मिर्च, एक चाय का चम्मच इसमें नमक शामिल करेंगे। नमक और मिर्च आप अपने टेस्ट के मुताबिक भी शामिल कर सकते हैं। ये बहुत ही मज़ेदार सी चटपटी सी, इसलिए मसाला मैंने थोड़ा तेज़ी रखा है इसमें। तो अच्छी तरह इन सारी चीज़ों को भून लेंगे। अब इसमें मैं शामिल करूँगी टमाटर, मेरे पास पाँच थे मीडियम साइज़ के, इनको स्लाइस करके ये शामिल कर दिए इसमें। ये चले गए। सारी चीज़ों को अच्छी तरह एक दफ़ा फिर से मिक्स करेंगे। हाई फ्लेम पे ये भी मैं काम कर रही हूँ सारा। तो अच्छी तरह सारी चीज़ों को एक दफ़ा मिक्स किया। अब इसमें मैं शामिल करूँगी दही, जो कि मेरे पास ढाई सौ ग्राम, इसको अच्छी तरह फेंट के ये सारी इसके अंदर शामिल कर देंगे। ये देखिए अच्छे से डाल के सारी अच्छी तरह मिक्स करेंगे एक दफ़ा। ये हो गया। अब इसमें एक्स्ट्रा पानी मैंने बिल्कुल नहीं डाला है। अब इसे ढके में रखूँगी कम से कम बारह से पंद्रह मिनट के लिए हल्की आंच पे, ताकि अच्छे से चिकन और टमाटर और दही का अपना पानी में ही चिकन पक जाए हमारी। तो ये देखें बीच में एक से दो दफ़ा चम्मच मैंने अच्छी तरह चला दिया था। तो अब माशाल्लाह से चिकन हमारी काफ़ी हद तक पक चुकी है। अब जो पानी इसमें थोड़ी सी नमी रह गई है, इसको हाई फ्लेम पे भूनते जाएंगे और सारा इसका पानी खुश्क करेंगे। आधी गट्ठी इसमें पुदीना, आधी गट्ठी इसमें धनिया डाला, छः से सात हरी मिर्चें शामिल कर दी हैं। ये डालने के बाद अच्छी तरह मिक्स करेंगे, हाई फ्लेम पर रखेंगे ताकि जो भी नमी रह गई इसमें सारी खुश्क हो जाए, पानी सारा इसमें अच्छे से खुश्क हो जाए। तो ये देखिए माशाल्लाह चिकन का मसाला हमारा कितना अच्छा सा तैयार हो गया बिरयानी के लिए। तो अभी इसे रखते हैं एक साइड पे।
ये तैयार हो गया। अब चावलों की तैयारी कर लेते हैं। छः लीटर, छः से पाँच से छः लीटर मैंने पानी ले लिया। इसमें वन टेबल स्पून गरम मसाला, पाँच से छः स्लाइस लेमन के, दो खाने के चम्मच भर के नमक। ये चीज़ें शामिल करेंगे। पानी हल्का सा हमारा गर्म हो चुका है। साथ ही बारह से पंद्रह पत्ते मैंने पुदीने के डाल दिए। एक दफ़ा इसमें चम्मच चलाएँगे। और चावल मैंने बीस मिनट पहले भिगो के रख दिए थे। बासमती चावल है मेरे पास तो इनको बीस मिनट पहले भिगोया। अब ये अच्छे से भुग चुके हैं। अब मैं इसमें डाल दूँगी सारा पानी निकालने के बाद। ये देखें, ये चले गए। चावलों को हमेशा हाई फ्लेम पे बॉईल किया करें, बड़े अच्छे से बॉयल होते हैं चावल। तो अब इसमें एक दफ़ा मैं चम्मच चला दूँगी हल्के हाथ से। अब नाइन्टी परसेंट के करीब इन चावलों को बॉईल कर लेंगे। ये देखिए माशाल्लाह कितने अच्छे खिले खिले से हमारे नाइन्टी परसेंट चावल बॉयल हो चुके हैं। अब मैं इन सारों को पानी निकाल के एक साइड पे रख दूँगी। आधा कप मैंने नीचे पानी डाल दिया, देश के मैं दो प्लेट चावल डाल रही दम लगाने लगी हूँ मैं अब चावलों का। तो ऊपर थोड़ा सा मसाला डालेंगे, इसके ऊपर फिर से मैं चावल डाल दूँगी। इस तरह अब बचा हुआ मसाला सारा इसके अंदर डाल, ऊपर डाल देंगे। सारा अच्छी तरह साफ़ करके सारा मसाला डालेंगे। रेसिपी आप लोग ज़रूर ट्राई किया करें। रेसिपी पसंद है दोस्तों में, फैमिली में शेयर करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएँगे आपकी रेसिपी कैसे बनी। तो ये देखें सारा अच्छी तरह साफ़ करके मसाला मैंने सारा डाल दिया है। तो अब जो बचे हुए चावल हैं सारे इसके ऊपर फैला देंगे। इस तरह अच्छे से एक दफ़ा सेट किया। अब जर्दे का रंग मैंने वन पिंच जर्दे का रंग था, आधे कप पानी में घोल के रखा हुआ था, ये इसके ऊपर फैला देंगे। अब थोड़ा सा पुदीना रखूँगी, साबुत डंडियों समेत ही मैं रख दूँगी ताकि बाद में ऊपर ऊपर से उठा लूँ ताकि अच्छी सी फ्रेश सी इसमें खुशबू आ जाए। दो खाने के चम्मच मैंने ऊपर से ऑयल डाल दिया है। इस तरह ये देखें, बड़े खिले खिले से इससे चावल तैयार होते हैं। थोड़ा सा तेल डालने के बाद अब दम पे रखूँगी मैं ढके से कम से कम बारह से पंद्रह मिनट के लिए। तीन मिनट हाई फ्लेम पे और बारह मिनट हल्की आंच पे रख के इसको अच्छे से दम दे लेंगे। तो ये देखिए दम आ गया इसमें। अब दम को मैं खोलती हूँ। ये देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह से कितना मज़ेदार सा दम आ गया इसमें, कितने धुएँ निकले। अब जो पुदीना मैंने साबुत रखा हुआ था सिर्फ खुशबू के लिए रखा था, अब ऊपर से मैं इसे हटा के निकाल दूँगी। ये देखिए इस तरह अब हल्के हाथ से मिक्स करेंगे। चमचा मेरा थोड़ा सा कमज़ोर हो रहा है तो अब मैं हल्का से मिक्स करूँगी। ये देखिए माशाल्लाह से कितने खिले खिले से हमारे चावल तैयार हो गए हैं। तो अब मैं इसे डिश आउट कर लेती हूँ। ये देखिए माशाल्लाह कितनी मज़ेदार सी चिकन masala biryani हमारी तैयार हो गई है। रेसिपी आप लोगों ने ज़रूर ट्राई करनी है। देखिए माशाल्लाह कितनी मज़ेदार सी लग रही है। फिर भी आपके पास कोई सवाल हो मुझसे पूछने के लिए तो आप लाजमी पूछा करें, मैं इंशाल्लाह जवाब दूंगी। इसी के साथ मैं आप लोगों से इजाज़त चाहूँगी। मिलेंगे इंशाल्लाह अगली रेसिपी के साथ। दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।